भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण, राजमार्ग और परिवहन मंत्रालय, भारत सरकार के तहत संचालित एक स्वायत्त संस्था है, जो राष्ट्रीय राजमार्ग अधिनियम 1956 के तहत अधिसूचित राष्ट्रीय राजमार्ग के निर्माण तथा रख रखाव के प्रति बद्ध है, जो कि राष्ट्रीय राजमार्ग पर संचालित कार्यों के संबंध में नीतियों का निर्धारण करके क्षेत्रीय क्रियान्वयन इकाई के माध्यम से क्रियान्वित करता है। ये प्रशिक्षण टोल प्लाजा पर हिंसा या प्रत्याशित हिंसा के दौरान एनएचएआई की मानक संचालन प्रक्रिया के क्रियान्वयन के संबंध में है। इसे ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि टोल संग्रहण एजेंसी का पूरा स्टाफ अपने सीने पर नाम बैज के साथ निर्धारित एनएचएआई वर्दी पहनकर अपना कर्तव्य निभा रहा है। आरओपीडीएई द्वारा चेकिंग के दौरान बिना वर्दी के पाए जाने वाले कर्मचारियों को तत्काल डी रोस्टर किया जाए और टोल संग्रहण एजेंसी पर अनुबंध अनुबंध के प्रावधान के अनुसार कार्रवाई की जाए। पीडीएई इसकी जांच करना सुनिश्चित करेंगे, इसलिए शिफ्ट प्रभारी और मैनपावर एजेंसी सुपरवाइजर का ये कर्तव्य होगा कि वे ऐसे किसी भी कर्मचारी को ड्यूटी करने की अनुमति न दें जिसने अपनी ड्यूटी शुरू करने के समय एनएचएआई की पूरी वर्दी नहीं पहनी हो। ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि लेन पर्यवेक्षक बॉडी कैमरे पहने हुए हैं जो हिंसा अपेक्षित हिंसा की स्थिति में उनके द्वारा तुरंत चालू कर दिए जाते हैं। पीडीएई कैमरा उपलब्ध कराएंगे। डॉट मौजूदा समय में ये प्रदान नहीं किया गया है, इसलिए टोल प्लाजा पर लेन में काम करते समय पर्यवेक्षक के मोबाइल को पॉकेट कैमरे के रूप में उपयोग किया जाएगा। ये सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि पुलिस सत्यापन प्रमाण पत्र की प्रति प्रत्येक कर्मचारी अपने ईमेल में रखे और कर्मचारियों की पीसीवी की प्रति कार्यालय रिकॉर्ड में भी रखी जाए। सभी कर्मचारियों का विवरण रियायत समझौते के प्रावधान के अनुसार रियायतग्राही द्वारा एनएचएआई के पीआईयू को प्रस्तुत किया जाएगा। इसलिए प्रत्येक टोल कर्मचारी को टोल प्लाजा पर ज्वाइनिंग के लिए रिपोर्ट करते समय एक वैध पीवीसी प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना आवश्यक है। टोल संग्रहण एजेंसी या किसी भी कर्मचारी की तैनाती से पहले एजेंसी को अपने पूरे स्टाफ को सड़क उपयोगकर्ताओं के साथ विनम्र रहने के लिए व्यवहारिक प्रशिक्षण देना होगा। उत्तेजक उपद्रवी सड़क उपयोगकर्ताओं से निपटने के लिए प्लाजा कर्मचारियों को क्रोध प्रबंधन जैसे विशेष मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण भी दिए जाने चाहिए। इसलिए एनएचएआई नीति के इस बिंदु को संकलित करने के लिए टोल कर्मचारियों को सलाह दी जाती है कि यदि उपयोगकर्ता अपमानजनक भाषा का उपयोग कर रहा है तो उत्तर न दें, केवल क्षमा करें शब्द का उपयोग किया जाना चाहिए, लेकिन यदि उपयोगकर्ता को छूट नहीं है तो बैरियर गेट नहीं खुलना चाहिए। पाँच जहां तक संभव हो दिन की पाली में महिला कर्मचारियों को तैनात किया जाना चाहिए। आईआरबी नीति की शर्तों के अनुसार इस टोल प्लाजा पर महिला की तैनाती लागू नहीं है। छह आरओ को राज्य सरकार को इस मामले में एफआईआर दर्ज करने के लिए सभी जिला पुलिस को निर्देश जारी करने के लिए संवेदनशील बनाना चाहिए। टोल प्लाजा पर हिंसा या उपद्रव। इसलिए कर्मचारियों को सलाह दी जाती है कि टोल कर्मचारियों के साथ किसी भी दुर्व्यवहार के मामले में उन्हें पुलिस स्टेशन में पुलिस शिकायत दर्ज करने और एनएचएआई को घटना की रिपोर्ट जमा करने के लिए प्लाजा मैनेजर के नाम सभी विवरणों का उल्लेख करते हुए घटना की लिखित रिपोर्ट लिखनी चाहिए। किसी भी प्रत्याशित हिंसा या हिंसक घटना को टोल संग्रहण एजेंसी के लेन पर्यवेक्षक या शिफ्ट प्रभारी स्तर के कर्मचारियों द्वारा ही संभाला जाना चाहिए और किसी भी स्थिति में टोल लेन ऑपरेटर या सुरक्षा गार्ड को ऐसे मामले से निपटना नहीं चाहिए। टोल कर्मचारियों को सलाह दी जाती है कि वे हर समय एसओपी के इस बिंदु का अनुपालन सुनिश्चित करें।
यदि कोई सड़क उपयोगकर्ता किसी भी कारण से अनियंत्रित व्यवहार कर रहा है और जोर से बोल रहा है, तो लेन पर्यवेक्षक को तुरंत हस्तक्षेप करना चाहिए और विनम्रतापूर्वक समस्या को हल करने का प्रयास करना चाहिए। यदि सड़क उपयोगकर्ता टोल का भुगतान करने को तैयार नहीं है, तो पर्यवेक्षक को विनम्रतापूर्वक टोल का भुगतान करने के लिए जोर देना चाहिए। यदि मामला कायम रहता है तो स्थानीय पुलिस को बुलाकर एफआईआर दर्ज कराई जानी चाहिए। पूरी घटना को अन्य स्टाफ द्वारा मोबाइल वीडियो कैमरे से रिकॉर्ड किया जाना चाहिए। किसी भी स्थिति में टोल प्लाजा स्टाफ को उत्तेजक भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए या हिंसा का सहारा नहीं लेना चाहिए। यदि सड़क उपयोगकर्ता शराब या ड्रग्स के प्रभाव में दिखाई देता है और उत्तेजक भाषा का उपयोग कर रहा है अथवा लेन में हिंसा का सहारा ले रहा है, तो प्लाजा प्रबंधक द्वारा घटना की तुरंत स्थानीय पुलिस को रिपोर्ट की जानी चाहिए। सड़क उपयोगकर्ता द्वारा टोल कर्मी के साथ शारीरिक हिंसा के मामले में व्यक्ति को उसके साथ हिंसा, मारपीट आदि किए बिना पीछे से अन्य प्लाजा कर्मचारियों द्वारा आसानी से काबू किया जा सकता है और पुलिस को सौंप दिया जा सकता है। वाहन संख्या, टोल की चोरी, प्लाजा कर्मचारियों को चोट और सरकारी क्षति का उल्लेख करते हुए विस्तृत एफआईआर दर्ज की जानी चाहिए। संपत्ति, यदि कोई हो, पूरी घटना को अन्य स्टाफ द्वारा मोबाइल वीडियो कैमरे से रिकॉर्ड कर सबूत के तौर पर पुलिस को सौंपा जाए। टोल प्लाजा पर लगे अन्य कैमरों की कैमरा फीड भी सबूत के तौर पर पुलिस को सौंपी जाए। किसी भी स्थिति में टोल प्लाजा स्टाफ को उत्तेजक भाषा का प्रयोग नहीं करना चाहिए या हिंसा का सहारा नहीं लेना चाहिए। घटना की सूचना सभी आवश्यक दस्तावेजों, सबूत के साथ घटना के समय से 12 घंटे के भीतर पीआईयू को दी जानी चाहिए। एनएचएआई ने संबंधित टोल संग्रहण एजेंसी को निर्देश दिया है कि उन्हें ऐसी सभी एफआईआर का मासिक विवरण पीआईयू को भी देना चाहिए ताकि निष्क्रियता की स्थिति में पीडी जिला कलेक्टर को इसकी रिपोर्ट करे और कार्रवाई का अनुरोध करे। आरओ स्तर पर समेकित रिपोर्ट आरओ द्वारा राज्य स्तरीय बैठकों में प्रस्तुत करने के लिए पीडी से मांगी जा सकती है। इस एसओपी को सभी टोल बूथों पर दृश्यमान पठनीय फॉन्ट में प्रमुखता से प्रदर्शित किया जाना चाहिए।